दोस्तों नमस्कार, आज 25 अप्रैल 2020 है और आज के हम लोग देखते हैं इम्पोर्टेंट करेंट अफेयर्स। तो सबसे पहले एक पेशावर के किस्सा या किस्सा ख्वानी बाजार नरसंहार के 90 वर्ष पूरे हो गए। तो ध्यान से समझिएगा कि ख्वानी बाजार नरसंहार के 90 वर्ष पूरे हुए तो ये क्या था, हम इसमें आज समझने वाले। तो पेशावर के किस्सा ख्वानी बाजार नरसंहार के 90 वर्ष पूरे हुए। तो असल में यह एक ब्रिटिश सैनिकों के द्वारा किया गया एक क्या था, जो अहिंसक समर्थक थे, यानी खुदाई खिदमतगार एक आंदोलन शुरू हुआ तो उसी के जो खुदाई खिदमतगार के आंदोलन के समर्थक थे या आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे, उन्हीं के विरुद्ध अहिंसक तरीके से ये नेतृत्व कर रहे थे। खुदाई खिदमतगार के जो आंदोलन करता थे उन्हीं पर ब्रिटिश सैनिकों के द्वारा यानी क्या किया गया था, अक्रूरता के साथ नरसंहार किया गया था। तो इसको हम समझ लेते हैं ये हुआ कब था। तो चूंकि ये 23 अप्रैल 1930 को हुआ था, ध्यान रखिएगा 1930, तो आपका 70 उधर 20 से 90 साल ये पूरा हो गए। तो 30 अप्रैल 1930 को ये आपका किस्सा ख्वानी बाजार नरसंहार की घटना घटित हुई थी। हुआ क्या था, एक व्यक्ति थे जिनका नाम था अब्दुल गफ्फार खान। ये अब्दुल गफ्फार खान के द्वारा 1920 में एक आ, संगठन का स्थापना किया गया था, उसी का नाम क्या है, खुदाई खिदमतगार संगठन। ध्यान से समझिएगा, अगर संगठन पूछा जाए खुदाई खिदमतगार संगठन, इसका गठन कब हुआ था, तब इसका आपका आंसर हो जाएगा 1920 में खुदाई खिदमतगार संगठन की स्थापना अब्दुल गफ्फार खान के द्वारा पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत जो था उस समय वह, इसका हमने बताया था पश्चिमोत्तर सीमांत प्रांत का गठन कब हुआ था। तो हमने जब 1861 का अधिनियम बता रहे थे तो हमने कहा था तीन प्रांत बने थे, अठारह सौ बासठ, अठारह सौ छाछठ और अठारह सौ सत्तानवे। उनमें बताया था पहला आपका अठारह सौ बासठ में कौन बना था, तो कोलकाता या बना था कोलकाता प्रांत, और दूसरा अठारह सौ छाछठ में पश्चिमोत्तर सीमांत प्रांत का गठन किया गया था, तो ये वही है अठारह सौ छाछठ वाला। तो उसी के थे ये आपके अब्दुल गफ्फार खान, पश्चिमोत्तर सीमांत प्रांत, इसी को नॉर्थ वेस्ट North West Frontier Frontier Province के नाम से जाना जाता। तो वहीं पर इन्होंने क्या किया था, 1920 में खुदाई खिदमतगार नामक संगठन की स्थापना करते हैं। खुदाई खिदमतगार का मतलब ही होता है भगवान के सेवक। ये जो ब्रिटिश सैनिक थे उनको अपने देश के विरुद्ध जो उनकी साम्राज्यवादी उपनिवेशवादी नीतियां थी उनका विरोध करते थे और अहिंसक तरीके से स्वतंत्रता के पक्षधर थे। और यह आंदोलन यह आंदोलन उन्नीस सौ उनतीस में काफ़ी व्यापक स्तर पर यानी क्या प्रचारित प्रसारित होने लगा। तो उसी के विरुद्ध 23 अप्रैल 1930 को ब्रिटिश सैनिकों ने पेशावर के पेशावर के किस्सा ख्वानी बाजार नामक स्थान पर नरसंहार कर दिया। असल में जो खुदाई खिदमतगार आंदोलन करता थे ये लाल कुर्ती पहनते थे, इसीलिए इसे लाल कुर्ती आंदोलन के नाम से भी जाना जाता। जो अब्दुल गफ्फार खान थे इन्हें पश्तून फ्रीडम फाइटर के नाम से भी जाना जाता। तो अब्दुल गफ्फार खान अब्दुल गफ्फार खान को फ्रंटियर गांधी या चूंकि ये पश्चिमोत्तर सीमांत प्रांत से संबंधित थे तो इन्हीं को कई अन्य नामों से जाना जाता। इन्हीं को सीमांत गांधी, एक कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता सीमांत गांधी किसे कहा जाता। अब आज आपको समझ में आ गया होगा सीमांत गांधी ने क्यों कहा जाता, क्योंकि जो आंदोलन का नेतृत्व करता कर नेतृत्व कर रहे थे ये पश्चिमोत्तर सीमांत प्रांत में कर रहे थे, इसीलिए इन्हें सीमांत गांधी के नाम से जाना गया। और सीमांत को यानी सीमा को सरहद भी कहा जाता, तो इसीलिए इन्हें सरहदी गांधी भी कहा जाता। और इनके अन्य नाम बच्चा खां व बादशाह खां के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो अब्दुल गफ्फार खान को सीमांत गांधी या सरहदी गांधी या बच्चा खान या बादशाह खान के नाम से जाना जाता है। लेकिन जब ये 1930 में ब्रिटिश सैनिकों के द्वारा इन अहिंसक आंदोलनकर्ताओं पर गोलियां बरसाई जाने लगी, नरसंहार किया जाने लगा, तो यह आंदोलन कमज़ोर होने लगा। और आगे चलकर यही आंदोलन 1931 में जो कांग्रेस पार्टी थी उसके साथ ही मिल गया, कांग्रेस पार्टी के साथ ही मिल गया। सबसे दिलचस्प बात यह है कि सीमांत गांधी या अब्दुल गफ्फार खान को उन्नीस सौ सत्तासी में उन्नीस सौ सत्तासी में भारत रत्न से भी नवाजा गया है। इसके पहले हमने अंबेडकर को बताया था, तो आप इंटरलिंक जरूर कीजिए। तो उनको 1990 में भारत रत्न दिया गया था। उनसे तीन साल पहले 1987, 1987 में सीमांत गांधी या अब्दुल गफ्फार खान को भारत रत्न से नवाजा गया। और इन्होंने एक बुक भी लिखी है, रचना की है, जिसका नाम है माई लाइफ एंड स्ट्रगल। तो पूछा जाए माई लाइफ एंड स्ट्रगल ये किसकी रचना है, तो आपका आंसर होगा सीमांत गांधी या अब्दुल अब्दुल गफ्फार खान की रचना है। अगले करंट की ओर चलते हैं, काफ़ी दिलचस्प बात है। इस समय कोविड नाइन्टीन महामारी वैश्विक रूप ले करके अपना प्रचंड रूप दिखा रही है और अभी तक इसकी वैक्सीन नहीं उत्पन्न हो सकी है। तो अभी चर्चा में क्यों था? चर्चा में था कि महाराष्ट्र के जो सीएम हैं, महाराष्ट्र के जो सीएम हैं जिनका नाम क्या है, उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे को सीएम बने हुए 24 मई 2020 को, 24 मई 2020 को 6 महीने हो जाएंगे। तो अगर ये 24 मई 2020 के पहले विधानसभा या विधान परिषद में से किसी एक की सदस्यता नहीं प्राप्त कर लेते हैं तब तो इसके बाद इनके लिए कठिन, यानी जो अगला सीएम कैसे बन पाएंगे, ये आपका सीएम आगे नहीं रह सकते क्योंकि हमारा संविधान इसकी आगे की अनुमति नहीं देता है। अब यहाँ हम बात कर लेते हैं ऐसा क्या पेच है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते निर्वाचन आयोग ने स्पष्ट कर दिया है कि वह 24 मई 2020 के पहले किसी भी सूरत या हालत में चुनाव कराने की हालत में नहीं है। तो ऐसे में देखना होगा कि आगे अब इनके पास क्या रास्ता बचता है। तो संवैधानिक प्रावधान की बात करें तो एक आपका अनुच्छेद है एक सौ चौंसठ, वन सिक्सटी फोर। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में कहा गया कोई भी व्यक्ति मुख्यमंत्री सहित या अन्य मंत्री, सीएम सहित अन्य मंत्री भी बन सकता है। कितने माह तक? छः माह तक वह सीएम बनाया जा सकता या मंत्री या मंत्री बनाया जा सकता। वह किसी सदन का सदस्य अर्थात विधानसभा या विधान परिषद का सदस्य हो या ना हो, वह छः माह तक मुख्यमंत्री सहित अन्य मंत्री बन सकता है। लेकिन शर्त है छः माह के पहले वो अपने पद पर तभी बना रहेगा यदि उसके पहले वह विधानसभा या विधान परिषद दोनों में से किसी एक की सदस्यता प्राप्त कर ली हो। लेकिन उद्धव ठाकरे के सामने समस्या क्या है, वो ना तो विधान परिषद के और ना विधानसभा के मेंबर बन पाएंगे, क्योंकि निर्वाचन आयोग ने स्पष्ट कर दिया है कि वह चुनाव कराने की हालत में नहीं है। तो इनके पास विकल्प क्या है? तो इनके पास एक विकल्प है, अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर का सहारा ले सकते थे। जैसे राज्यसभा में साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा एवं कला क्षेत्र से 12 सदस्यों का भारत के राष्ट्रपति के द्वारा मनोनयन या मनोनीत या नामित किए जाते हैं। तो उसी प्रकार एक आपका राज्य विधान परिषद के लिए कौन सा है, अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर अनुमति देता है। क्या अनुमति देता है कि राज्य विधान परिषद जो होगी उसमें साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा एक और एरिया ऐड कर दिया गया, सहकारी आंदोलन के क्षेत्रों से उस राज्य के या संबंधित राज्य के राज्यपाल के द्वारा किसी भी व्यक्ति को नामित किया जा सकता है। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर, एक सौ चौंसठ में अभी आपको बताए कि ये कहा गया कि भारत में कोई भी व्यक्ति मुख्यमंत्री सहित या अन्य मंत्री छः महीने तक बन सकता है बिना किसी सदन का सदस्य बने हुए, अर्थात वो छः महीने के अंदर ही उसे विधान परिषद या विधानसभा का सदस्य बन जाना चाहिए। ये बात आपके अनुच्छेद एक सौ चौंसठ, वन सिक्सटी फोर में की गई, लेकिन 171 में क्या कहा गया, राज्यपाल के पास यह शक्ति है कि वह साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा, एक और इसमें एरिया ऐड कर दिया गया पांचवा, सहकारी आंदोलन, कोऑपरेटिव मूवमेंट, आंदोलन से संबंधित किसी भी व्यक्ति को नामित कर सकता है। लेकिन यहाँ अब समस्या क्या है? समस्या ये है कि एक आपका जन प्रतिनिधित्व अधिनियम यानी आरपीए 1951 की एक धारा है सेक्शन 151 ए, एक सौ इक्यावन ए। इसमें क्या कहा गया कि विधान परिषद में किसी भी व्यक्ति को नामित करने की राज्यपाल की विवेकाधीन शक्ति पर रोक लगाया गया है। रोक लगाया गया, यानी राज्यपाल जिसको चाहे उसी को विधान परिषद में नामित नहीं कर सकता, नामित नहीं कर सकता। और ये विवेकाधीन शक्ति पर किस प्रकार रोक लगाया गया, तो ये रोक ये लगाया गया, अगर, अगर यानी मान लो विधानसभा है तो विधानसभा या विधान परिषद दोनों में विधान परिषद के लिए कहा गया, ध्यान से समझिएगा, विधान परिषद के आपका हमने बताया दो साल, दो साल और दो साल, एक बटा तीन, एक बटा तीन, एक बटा तीन मेंबर ये प्रत्येक दो साल पर रिटायर होते रहते। तो इसने कहा अगर जो चुनाव होना है यानी दो साल वाला, अगर ये चुनाव का अवधि एक साल से कम बची है तो उस स्थिति में विधान परिषद के लिए ना तो चुनाव हो सकते हैं और ना ही किसी व्यक्ति को नामित किया जा सकता है। अगर एक साल से अवधि कम बची है तो ना तो चुनाव हो सकते हैं और ना ही किसी भी व्यक्ति को विधान परिषद में नामित किया जा सकता है। ये विवेकाधीन राज्यपाल की शक्ति यहाँ पर नहीं चलेगी। और ये प्रतिबंध क्या कहाँ लगाया गया, तो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम आरपीए उन्नीस सौ इक्यावन की धारा एक सौ इक्यावन ए के अंतर्गत यह बात कही गई है। अब समस्या है, दो सीधे सीटें यहाँ खाली होने वाली है। अब दो व्यक्ति, दो व्यक्तियों का एक साल से कम अवधि है, यानी अब एक साल से कम अवधि है तो किसी भी हालत में इनको नामित नहीं किया जा सकता। अगर इनको नामित भी किया जाता तो एरिया हमारे पास क्या था, समाज सेवा। समाज सेवा के बहाने इनको नामित किया जा सकता था। लेकिन समस्या क्या है, एक साल से कम विधान परिषद का सदस्य चुनाव का बचा है तो इनको नामित भी नहीं किया जा सकता और चुनाव भी नहीं हो सकता। तो अब आपका क्या हुआ, ऐसी स्थिति में क्या है, अगर पीछे का हम बैकग्राउंड देखें तो इस संबंध में ध्यान समझिएगा, मामला ये उन्नीस सौ पंचानवे का है, पंजाब राज्य से संबंधित है। उन्नीस सौ नवे में 1995 में तेज प्रताप सिंह को, तेज प्रताप सिंह को पहले क्या किया गया, छः माह के लिए मुख्यमंत्री बने। उन्होंने छः माह पूरा होने के पहले रिजाइन कर दिया और रिजाइन करके और फिर अगले छः महीने के लिए यानी सीएम बनना चाहें, यानी बन गए, रीअपॉइंट हो गए फिर छः माह के लिए। लेकिन ये मामला जब 2001 में सुप्रीम कोर्ट पहुंचा तो सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया क्या कि इस प्रकार अगर कोई व्यक्ति छः माह पूरा करने के पहले रिजाइन करके रीअपॉइंट होता है तो इस प्रकार का पुनर्नियुक्ति या रीअपॉइंटमेंट पहला तो अनुचित है, इम्प्रॉपर है, दूसरा अनडेमोक्रेटिक है, अलोकतांत्रिक है, और तीसरा अवैध है, इनवैलिड है, और चौथा अनकॉन्स्टिट्यूशनल, असंवैधानिक है। यानी इस प्रकार अगर कोई सीएम करना चाहे तो नहीं कर सकता, कोई व्यक्ति ऐसा नहीं कर सकता। इस प्रकार का कदम अनुचित है, अलोकतांत्रिक है, अवैध व असंवैधानिक है। तो अब आपका देखने वाली बात है कि अब उद्धव ठाकरे के बाद पास 24 मई उन 2020 के पास बाद कौन सा ऑप्शन बचता है। तो ये आपका चर्चा में था। तो आर्टिकल 171 और आपका इस टाइप के क्वेश्चन आपका एक से प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। आगे देखिएगा, अभी क्रियान्वयन एक स्कीम का किया जा रहा, चूँकि किसान प्रभावित ना हो तो इसीलिए। और इसके पहले जान लीजिए एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम शुरू किया गया था, 112 जिलों में शुरू किया गया था। इसी को आकांक्षी जिला कार्यक्रम के नाम से जाना जाता, जो 112 भारत के 112 जिलों में से शुरू किया गया था। और उसी के अंतर्गत एक अभियान 2018 में शुरू हुआ था, उसी को कृषि कल्याण अभियान के नाम से जाना जाता है। तो कृषि अभी चर्चा में क्यों है, तो कृषि कल्याण अभियान को फिर यानी क्रियान्वयन इसका फिर से किया जा रहा। तो ये आपका शुरू कब हुआ था, ये दो साल पहले 2018 में कृषि कल्याण अभियान को कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया था। तो इसके अंतर्गत किया क्या जाता है, इसके अंतर्गत जो किसान भाई होते हैं उनको एड एडवाइस असिस्टेंस इत्यादि दिया जाता है, ताकि वो खेती में जो आने वाली तकनीकी हैं लेटेस्ट, उन तकनीकों को अपना सकें और उन तकनीकों को अपनाने से उनकी आय को ज़्यादा किया जा सके, इसका लक्ष्य रखा गया है। नाम ही इसका है कृषि कल्याण योजना। हर हालत में किसानों की आय को ज़्यादा करना, और किसानों की आय ज़्यादा कहाँ से होगा, लेटेस्ट टेक्नो टेक्निक्स या टेक्नोलॉजी आई है उसको किसान भाइयों के द्वारा अपनाया जाए। तो इसमें प्रावधान क्या है, प्रावधान है 25 गांव जिनमें एक हज़ार से ज़्यादा जनसंख्या रहती है तो ऐसे गांवों को, गांव के सभी आकांक्षी जिले इस स्कीम के अंतर्गत शामिल होते हैं। पच्चीस गांवों का समूह जिनमें एक हज़ार से अधिक जनसंख्या है, वो आकांक्षी जिले कृषि कल्याण योजना के अंतर्गत शामिल होते हैं। दूसरा क्या प्रावधान है, पच्चीस गांव किंतु जनसंख्या एक हज़ार से कम है, उनको भी आकांक्षी जिला, आकांक्षी जिला ऐसे कृषि कल्याण योजना में भी शामिल किए जाते हैं। तो ये कैसे पहचान की जाएगी पच्चीस गांव एक हज़ार जनसंख्या और ये आकांक्षी जिले हैं, इसकी पहचान के लिए पहचान कौन करेगा? तो ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा नीति आयोग के दिशा निर्देशों का पालन करते हुए यह पहचान कौन करता है? तो ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा यह पहचान की जाती है। और पहचान जब हो जाती है तो किसानों की आय कैसे होगी? तो इसके लिए मृदा स्वास्थ्य कार्ड का वितरण अधिक से अधिक किया जाए, अधिक से अधिक किसान भाइयों की जो मृदा की उत्पादकता व उपजाऊपन बना रहे और किसी भी प्रकार की पोषकता मृदा में कमी ना आने पाए, तो इसके लिए मृदा स्वास्थ्य card, soil health card scheme का शुरुआत की गई। तो अधिक से अधिक किसान भाइयों को मृदा स्वास्थ्य कार्ड का क्या किया जाना चाहिए, वितरण किया जाना चाहिए। और क्या किसानों जो उनके जानवर होते हैं, बैल हो गए, भैंस, गाय इत्यादि, जो उनके आय का एक वैकल्पिक स्रोत होता है, तो जब हंड्रेड परसेंट कवरेज उनके जानवरों का किया गया और उनमें एक बीमारी बहुत होती है, इसी को क्या कहा जाता, फूट एंड माउथ रोग के नाम से जाना जाता। तो खुरपका, खुरपका और मुंहपका रोग बीमारी हो जाती। तो इस स्कीम के अंतर्गत खुरपका व मुंहपका का हंड्रेड परसेंट कवरेज भी शामिल किया गया है। अगला हंड्रेड परसेंट कवरेज यानी जो सीप व गोट बकरी व भेड़ होती है, तो भेड़ व बकरी का भी हंड्रेड परसेंट इसमें कवरेज किया गया। और इनमें एक बीमारी होती है जो आपका भेड़ व बकरी की प्लेग के नाम से जाना जाता। अचानक क्या होता, बहुत सारी ढेर सारियाँ बकरियाँ व भेड़ अचानक पता नहीं चलता, महामारी फैलती हुई मर जाती हैं। तो उसी बीमारी को किस नाम से जाना जाता, इसी को पीपीआर के नाम से जाना जाता, पेस्टेडेस पेटिट्स रूमिनेंट से बीमारी है। पेस्टेडेस पेप पेस्टेस, एक मिनट फिर से रिपीट करते हैं, पेस्टेडेस पेटिस, पेस्टेडेस पेटिस रूमिनेंट्स, इसकी फुल फॉर्म है पीपीआर की, पेस्टेडेस पेटिस रूमिनेंट्स। ये आपका भेड़ व बकरियों में जो आपका प्लेग जैसी महामारी फैलती है उसी को कहा जाता। सडनली भेड़ व बकरियों की बहुत ज़्यादा संख्या में डेथ हो जाती, पता भी नहीं चल पाता। तो इसमें शामिल किया गया। और क्या शामिल किया गया, दाल व तेल के लिए मिनी किट का वितरण किया जाए, तो दाल और तेल के लिए मिनी किट का वितरण किया जाए, वो भी इसमें शामिल किया गया है। इसके अलावा जो जानवर हैं तो जानवरों में आर्टिफिशियल कृत्रिम गर्भाधान इंसेमिनेशन सैचुरेशन भी प्रिजर्व किया जाए, ताकि अब पता चलता है कृत्रिम गर्भाधान अब करवाया जाता है जानवरों में, तो जानवरों के कृत्रिम गर्भाधान सैचुरेशन को भी इस स्कीम के अंतर्गत शामिल किया गया है, ताकि किसानों को किसी भी प्रकार का किल्लत का सामना न करना पड़े। इसके अलावा सूक्ष्म सिंचाई कार्यक्रम, माइक्रो इरिगेशन प्रोग्राम इसमें शामिल किया गया। और अगला क्या शामिल किया गया, इंटीग्रेटेड क्रॉपिंग प्रैक्टिस, यानी किसान भाई एक के बाद एक फसल को बदल करके खेती करें, ताकि किसान को भी उनकी आय भी ज़्यादा होती रहे और मृदा की पोषकता व उत्पादकता बनी रहे, ताकि उनकी उर्वरकों पर निर्भरता कम किया जा सके और उनकी आय आमदनी को बचाया जा सके। तो ये स्कीम थी कृषि कल्याण योजना, काफ़ी व्यापक है। अब आपका इसका कोई आपका प्री में क्वेश्चन आता है या मेंस में, तो आप समझ लिए हैं, कर सकते हैं। अगला देखते हैं, चर्चा में था IOC। IOC full form क्या, Indian Ocean Commission. Indian Ocean Commission अभी एक क्वेश्चन है, क्यों? क्योंकि इसके इसमें भारत को ऑब्जर्वर स्टेट के रूप में चुना गया। इंडियन ओशन कमीशन, इसी को हिंद महासागर आयोग कहा जाता। तो हिंद महासागर आयोग में भारत को ऑब्जर्वर या इसी को पर्यवेक्षक के रूप में चुना गया। तो क्वेश्चन पूछेगा हाल ही में भारत को किस संस्था में या किस आयोग में पर्यवेक्षक के रूप में चुना गया, तो उसका आंसर हो जाएगा Indian Ocean Commission. Indian Ocean Commission में भारत को क्या चुना गया, ऑब्जर्वर के रूप में चुना गया है। तो हम जान लेते हैं कि इंडियन ओशन एक कमीशन है क्या आईओसी, तो यह इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, इसी को अंतर सरकारी संगठन कहा जाता। जो आपका भारत है तो ये दक्षिणी पश्चिमी हिंद महासागर, मान लो ये आपका भारत है तो ये वाला यहाँ आपका मेडागास्कर और मेडागास्कर मॉरिशस, तो ये मेडागास्कर और यहीं पर मॉरिशस है, तो मेडागास्कर ये मॉरिशस है, तो मॉरिशस के पास आपका इसका हेडक्वार्टर स्थित है, तो ये मॉरिशस के पास स्थित है। तो ये पार्ट आपका हिंद महासागर का क्या कहलाता, तो ये दक्षिण में है, दक्षिणी, और दूसरा क्या है, पश्चिमी, तो दक्षिणी पश्चिमी हिंद महासागर के नाम से ही जाना जाता। तो ये क्या है, आईओसी पूछा जाए, inter government Indian Ocean Commission, तो ये इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, अंतर सरकारी संगठन है, जो दक्षिणी पश्चिमी हिंद महासागर में मेरीटाइम गवर्नेंस, मेरीटाइम गवर्नेंस का मतलब हुआ कि यहाँ पर सुरक्षा, पर्यावरण और आपका आर्थिक गतिविधियों से लेकर के सभी क्रियाकलापों व सरकार के द्वारा किए जाने वाले हस्तक्षेप को शामिल किया जाता। तो समुद्र के अंदर जो क्रियाकलाप होते उसी को मेरीटाइम गवर्नेंस या समुद्री शासन के दिशा में कार्य करता है। तथा पश्चिमी हिंद महासागर के जो द्वीपीय राष्ट्र हैं, जो चारों तरफ से जल से घिरे हैं, उन्हीं को द्वीपीय राष्ट्र कहा जाता। उनकी सामूहिक आवाज़ के रूप में कार्य करता है, अर्थात उन्हें एक मंच प्रदान करता है। अगर इसकी हम बात करें इंडियन ओशन कमीशन की स्थापना इसकी उन्नीस सौ बयासी नाइनटीन एट्टी टू में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर्स अभी बताया मॉरीशस यही देश है, मॉरीशस के एबेने में इसका हेडक्वार्टर्स स्थित है। इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ है? एबेने मॉरीशस में है। पांच देश इसके सदस्य हैं, जिनमें कौन-कौन आपका है, तो यहाँ जो देश हैं कई एक आपका कोमोरोस है, मेडागास्कर है, मॉरीशस, मेडागास्कर और मॉरीशस बगल बगल बताए तो ये तो होंगे ही। सेशल्स इसी के पास है, रियूनियन जिसपे फ्रांस का कब्जा है तो रियूनियन भी इसमें शामिल है। अभी रियूनियन में भारत की मेरीटाइम पहली बार ज्वाइंट एक्सरसाइज की है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। अगला कोमोरोस है, तो कौन कौन हो गए? Comoros, Madagascar, Mauritius, Seychelles, Reunion, ये पांच इसके आपके परमानेंट सदस्य हैं। इसके अलावा भारत को भी शामिल कर ले तो पांच इसके ऑब्जर्वर या पर्यवेक्षक यानी सदस्य के रूप में इनको शामिल कर लिया गया है। तो पर्यवेक्षक इसमें चीन है, यूरोपियन यूनियन, पूरा यूरोपियन यूनियन इसमें शामिल है, तो यूरोपियन यूनियन का किसी दिन हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे। माल्टा शामिल है और माल्टा के बाद फिर international organisation of Francophonie, Francophonie को भी इसमें शामिल किया गया। तो चीन, European Union, Malta, international organisation of Francophonie इत्यादि को शामिल किया गया है। क्लियर हो गया होगा। काफ़ी आप, आप प्रत्येक को फ्रांसोफोनी और सब डिस्कस करेंगे तो काफ़ी डिटेल वीडियो बन जाएगा। आगे देखते हैं, फिलहाल जितना एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है सारा आपको डिस्कस करते हैं। अभी एक रिपोर्ट आई, इसी रिपोर्ट को, ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है, विश्व बैंक के द्वारा ये रिपोर्ट निकाली गई। तो ये रिपोर्ट को क्या नाम दिया गया? वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है। इसके पहले भी एक रिपोर्ट बताए थे, आउटलुक वाली आई थी, commodity markets outlook, outlook report कहा गया, कमोडिटी मार्केट्स आउटलुक रिपोर्ट कहा गया। और यह वर्ष में दो बार प्रकाशित होती है, एक बार अप्रैल अक्टूबर, आ से दोनों नाम हैं, तो ये वर्ष में दो बार प्रकाशित होती है। कौन? कमोडिटी मार्केट्स आउटलुक रिपोर्ट ये वर्ष में दो बार प्रकाशित होती है, एक बार अप्रैल में और अगली बार अक्टूबर में होती है। इसमें किया क्या जाता है, जो कमोडिटीज़ के आपके आपका डिमांड सप्लाई के मांग के अनुसार मूल्य में उतार चढ़ाव जो होता है उसका आकलन किया जाता है। तो इसमें ऊर्जा हो गया, एनर्जी हो गया, एग्रीकल्चर कमोडिटी हो गया, उर्वरक, धातु इत्यादि को शामिल किया जाता। और इस बार प्रमुख जो आपका बनाया गया ये ऊर्जा, कहा गया कि सबसे ज़्यादा जो कोविड नाइन्टीन महामारी का प्रभाव ऊर्जा यानी पेट्रोलियम इत्यादि पर बहुत ज़्यादा हुआ, क्योंकि ऊर्जा की मांग, परिवहन बिल्कुल ठप है और उद्योगों को बंद कर दिया गया, जिससे ऊर्जा यानी पेट्रोलियम, क्रूड ऑयल, कच्चे तेल की मांग बहुत कम हो गई। यहाँ तक कि आपने देखा होगा, अभी हमने डिस्कस किया था, जो बेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट है उसके दाम माइनस चालीस तक पहुंच गए थे, चालीस दशमलव तीन दो यानी बैरल तक पहुंच गए थे कीमत। तो ये आपका पेट्रोलियम बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ। दूसरा कृषि पर प्रभाव हुआ लेकिन उतना ज़्यादा नहीं। उर्वरक पर भी प्रभाव हुआ और धातु की यानी जो धातु मेटल्स है इनकी भी आपकी मांग कम हो गई। तो ये सभी प्रभावित हुए हैं। तो ये रिपोर्ट कमोडिटी मार्केट्स आउटलुक आपकी पूछी जा सकती है, कौन प्रकाशित करता है, कितनी बार प्रकाशित होती है। अगला चीनी वाला उद्योग यानी चीनी, अब हुआ क्या है चर्चा में क्यों रहा, क्योंकि अभी देखा गया ब्राजील ने गन्ना का उत्पादन बहुत ज़्यादा किया। अब लेकिन गन्ना, अब ध्यान समझिएगा, अब इससे जो खोई निकलती थी उसी को मोलेसेस कहा जाता। तो खोई का प्रयोग असल में होता क्या था, जब पेट्रोलियम के दाम यानी क्रूड ऑयल कच्चे तेल के दाम ज़्यादा होते थे तो उसमें मेथिल अल्कोहल इसी से बनाया जाता और इससे मेथिल अल्कोहल का प्रयोग पेट्रोलियम में किया जाता था। लेकिन वही है, जब तेल के दाम ही सस्ते हैं तो गन्ना से निकली खोई का प्रयोग अब करने का कोई औचित्य नहीं है। तो इसमें काफ़ी नुकसान गन्ना क्षेत्र को यानी होने वाला है। तो अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि ब्राजील विश्व में सबसे ज़्यादा गन्ने का उत्पादन, चीनी का उत्पादन कौन करता, तो चीनी का उत्पादन विश्व में सबसे ज़्यादा ब्राज़ील राष्ट्र करता है, जबकि दूसरे नंबर पे विश्व में सबसे ज़्यादा चीनी का उत्पादन भारत होता करता है। लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा, कंज्यूमर पूछा जाए, लार्जेस्ट कंज्यूमर, सबसे बड़ा उपभोक्ता चीनी का कौन है, तो भारत है। उत्पादन के मामले में चीनी में भारत दूसरे नंबर पे है, जबकि उपभोक्ता के मामले में विश्व में प्रथम स्थान पे कौन है, हम लोग भारत हैं। तो अब गन्ने की बात कर लिए तो भारत में क्या व्यवस्था है, तो इसके लिए एक आपका आदेश पारित किया गया था कार्यपालिका के द्वारा, उसी को गन्ना नियंत्रण आदेश 1966 के नाम से जाना जाता। तो शुरुआती दौर में जब ये 96 में आया था तो गन्ने का मूल्य जो नियंत्रित किया जाता था, तो गन्ने का मूल्य कौन नियंत्रित करता था, तो ये केंद्र सरकार के द्वारा गन्ने का मूल्य नियंत्रित किया जाता था। तो इसमें 2009 में इसमें संशोधन किया गया और जो गन्ने के मूल्य के लिए एक आपके तकनीक यानी जो पद्धति अपनाई गई सिस्टम, उसे कोई स्टैट्यूटरी मिनिमम प्राइस के नाम से, इसके लिए एमएसपी नहीं घोषित होता है, ध्यान रखिएगा। गन्ने को एमएसपी में शामिल मिनिमम सपोर्ट प्राइस यानी जो न्यूनतम समर्थन मूल्य होता है जो 24 फसलों के लिए घोषित किया जाता है, उनमें गन्ना नहीं शामिल, ध्यान रखिएगा, क्योंकि 2009 में गन्ने के लिए कौन स्टैट्यूटरी मिनिमम प्राइस इसे को सांविधिक न्यूनतम मूल्य कीमत या मूल्य के नाम से जाना जाता, इसको अपनाया गया, जो बाद में इसी को किस नाम से, एफआरपी के नाम से जाना गया। तो वर्तमान में जो आपका अपनाया जाता एफआरपी अपनाया, अपनाया जाता। यहाँ से क्वेश्चन आईएएस में 2015 में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन 2015 में आ चुका, पेपर उठा के आप देखिएगा। तो गन्ने के लिए कौन सा मूल्य किस पे आपका, तो इसी को फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस, उचित और लाभकारी मूल्य कहा जाता है, यानी एफआरपी आपको याद रखिएगा। गन्ने के लिए कौन मूल्य घोषित होता है, FRP, fair and remunerative price के नाम से जाना जाता है। ये होता क्या है, कैसे तय होता, केंद्र सरकार के द्वारा राज्य सरकार और चीनी उद्योग जो संगठन है उनसे परामर्श किया जाता और परामर्श करने के बाद इसका यानी घोषणा तो केंद्र सरकार करती, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा, एफआरपी का कितना मूल्य होगा, ये कौन सिफारिश करता है? तो ये आपका सी ए सी पी यानी कृषि एवं लागत आयोग, कृषि कीमत एवं कृषि कीमत एवं लागत आयोग के द्वारा सी ए सी पी के द्वारा, जिसकी स्थापना 1965 में की गई थी, उसके द्वारा की जाती है। तो सी ए सी पी की सिफारिश पर, सी ए सी पी की सिफारिश पर एफ आर पी का मूल्य निर्धारण केंद्र सरकार के द्वारा राज्य सरकार व चीनी उद्योग संगठनों के परामर्श के बाद किया जाता है। आगे आइए, और चर्चा में करंट में क्या था? क्लासिकल स्वाइन फीवर, ये स्वाइन फ्लू नहीं है, ध्यान रखिएगा, स्वाइन फ्लू से कंफ्यूज मत हो जाइएगा। ये चर्चा में क्यों है? क्योंकि पूर्वी असम जिला एक है जिनमें लगभग एक सप्ताह में 1300 से ज़्यादा सुअरों की मृत्यु हो गई। पिग जो होते, सुअर होते, 1300 से ज़्यादा सुअरों की मृत्यु हो गई, इसलिए चर्चा में बना हुआ है। तो क्लासिकल स्वाइन फीवर है क्या? तो इसी को हॉग हैजा या कालरा के नाम से जाना जाता, हॉग हैजा या कालरा के नाम से जाना जाता। इसमें सुअर क्या होते हैं? संक्रमित होते और काफ़ी ज़्यादा संख्या में कुछ ही दिनों में उनकी मृत्यु हो जाती। तो इसका प्रभाव मनुष्य पर नहीं, ध्यान रखिएगा, मनुष्य पे नहीं है। और इसका उपचार क्या है? इसका उपचार है, इसका उपचार के लिए उचित टीकाकरण यानी प्रॉपर वैक्सीनेशन के माध्यम से यानी इसका उपचार किया जा सकता। और इसके लिए जो टीका लगाया जाता वैक्सीन है वो आपकी लाइपिनाइज्ड वैक्सीन का प्रयोग किया जाता है, लाइपिनाइज्ड वैक्सीन का प्रयोग किया जाता। अब आप कहोगे मनुष्य में कौन सा आपका फ्लू फैलता? तो मनुष्य में फैलने वाले फ्लू को स्वाइन फ्लू के नाम से जाना जाता, जिससे मनुष्य संक्रमित होता है। अगला डिस्कस कर लेते हैं तेईस अप्रैल। तेईस अप्रैल को एक मणिपुर का दिवस मनाया जाता है, इसी को खोंगजोम दिवस के नाम से जाना जाता। यहाँ से मैचिंग में भी क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है। तो ये तेईस I S में तेईस अप्रैल को मणिपुर के खोंगजोम दिवस के रूप में मनाया जाता। क्यों, ऐसा क्या हुआ था? तो हुआ क्या कि मणिपुर में राजा महाराजाओं का शासन हुआ करता था। तो 1886 की बात है, 1886 की है। वहाँ के जो शासक राजा थे चंद्रकीर्ति सिंह, चंद्रकीर्ति सिंह की मृत्यु हो जाती है। और मृत्यु के बाद फिर अगला इनका पुत्र सुरचंद्र यानी गद्दी के लिए क्या होता, दावा करता है। लेकिन इसी बीच आपसी कलह शुरू हो जाता और उस आपसी कलह का फायदा ब्रिटिश सरकार के द्वारा अपनाया जाता और इनके विरुद्ध एक युद्ध की घोषणा कर दी जाती है। तो यह युद्ध कब होता? तो खोंगजोम की के युद्ध के नाम से जाना जाता। जो खोब एक हिल है मणिपुर में, खोब नामक हिल पर यह आपका क्या किया जाता, युद्ध यानी होता है, और यह युद्ध अठारह सौ इक्यानबे में होता है। इसी को एंग्लो मणिपुर वार या युद्ध के नाम से जाना जाता। और इसमें बहुत सारे यानी मणिपुर योद्धा, मणिपुर के योद्धा मारे जाते हैं और अंततः ब्रिटिश सरकार इसमें विजय प्राप्त करती और पूरी तरह से मणिपुर को अपने कब्जे में कर लेती। तो जो खोंगजोम दिवस से मनाया जाता है, तो इसमें जो वार हुआ था युद्ध, इसमें जो लड़ने वाले योद्धा मरे थे उन्हीं को श्रद्धांजलि देने के लिए हर साल तेरह अप्रैल को खोंगजोम दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला ये चर्चा में था क्या पीवी सिंधु, पीवी सिंधु को क्या किया गया, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन है तो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के द्वारा एक अभियान शुरू किया गया, I am badminton अभियान। तो I am badminton अभियान का जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया वो पीवी सिंधु को बनाया गया है। पीवी सिंधु है बैडमिंटन प्लेयर हैं, सभी लोग आप जानते हो। तो आपका I am badminton अभियान का जो आपका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया वो पीवी सिंधु को बनाया गया। अब बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की बात करें तो इसकी स्थापना अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बैडमिंटन प्लेयर्स के, आ, के लिए एक अवसर प्रदान करता, उनके लिए एक मंच प्रदान करता है। और इसकी स्थापना बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की 1934, 1934 में की गई थी। आगे देख लेते हैं अगला क्या चर्चा में था। अगला चर्चा में था आप तो मित्र, आप तो मित्र ये हेल्पलाइन भी है, मोबाइल ऐप भी है, जिनमें सुबह आठ बजे से लेकर शाम आठ बजे तक ये कर्नाटक सरकार के द्वारा कर्नाटक के जो सीएम इस समय हैं B S Yediyurappa, B S Yediyurappa के द्वारा कोविड नाइन्टीन महामारी का मुकाबला करने के लिए आप तो मित्र नामक ऐप को लॉन्च किया गया और यह ज़रूरतमंद लोगों को सुबह आठ बजे से शाम आठ बजे तक परामर्श एवं हेल्प परामर्श एवं हेल्प लाइन के तहत उनकी समस्याओं का समाधान किया जाता है। अगला इंपॉर्टेंट है आपका ये nano blitz, nano blitz three D आपकी टेक्नोलॉजी काफ़ी चर्चा में थी। तो नैनो ब्लिट्ज थ्री डी इसको विकसित किसने किया है पहले ये समझ लेते हैं। तो एक आपका संस्था है international advanced research centre for powder metallurgy and new materials and nano mechanics Inc. दो इसमें हो गई, एक आपके नैनो मैकेनिक्स इंक और दूसरी international advanced research centre for powder metallurgy and new materials. International advanced research centre for powder metallurgy and new materials और प्लस दूसरी संस्था है नैनो मैकेनिक्स इंक के द्वारा इस नैनो ब्लिट्ज, नैनो ब्लिट्ज नामक तकनीक का विकास किया गया है। तो आपका ध्यान से इसको समझिएगा, इसके माध्यम से हम क्या-क्या हमारे लिए आसान हो जाएगा। तो मल्टीफेज एलॉयज, एलॉयज का मतलब होता है मिश्र धातु। तो हम मल्टीफेज कई आपके फेज के हम क्या बना सकेंगे, मिश्र धातुओं का विकास कर सकेंगे। कंपोजिट कई को मिला करके हम दो या दो से पदार्थों को मिला के को मिला करके हम कंपोजिट बना सकेंगे और मल्टी लेयर्ड कोटिंग कर सकेंगे। कोटिंग नहीं, जैसे बर्तन देखते हो ऊपर से आपका दूसरे का आपका बना किसी का और होता, कोटिंग करने पर सुनहरा या चांदी जैसा लगने लगता, उसी को कोटिंग कहा जाता। तो मल्टी लेयर्ड कई परतों में कोटिंग जैसे विभिन्न पदार्थों की विशेषताओं को इसके माध्यम से चित्रित किया जा सकता है nano blitz three D technology के माध्यम से। और एक बार में एक बार में एक हज़ार उच्च गति वाले नैनो इंडेंटेशन टेस्ट किए जा सकते हैं। नैनो इंडेंटेशन टेस्ट, ये आपका कुछ टेक्निकल लग सकता है क्योंकि टेक्नोलॉजी है तो टेक्निकल तो होगा ही, लेकिन क्वेश्चन एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं, आपका साइंस बैकग्राउंड नहीं तो आपको लग सकता कि नैनो इंडेंटेशन टेस्ट क्या है। तो अभी हम बताते हैं आपका क्या है। तो इन जो नैनो इंडेंटेशन टेस्ट के माध्यम से कोई भी आपका पदार्थ है तो पदार्थ कितना कठोर है, तो किसी भी पदार्थ की कठोरता व प्रत्यास्थता, प्रत्यास्थता इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी का मतलब किसी वस्तु पर बाह्य बल को ही आरोपित किया जाए तो बाह्य बल का वो विरोध करती है, किंतु जैसे वो बाह्य बल हटा लिया जाए वो अपनी पुनः यानी प्रारंभिक अवस्था में आने की कोशिश करती है, तो उसी को प्रत्यास्थता के नाम से जाना जाता है। कठोरता से पता चलता है कोई कितनी वस्तु मजबूत है, उसकी डेंसिटी कितनी है, उससे कठोरता का पता चलता है। तो जो नैनो इंडेंटेशन टेस्ट हैं इनके माध्यम से यानी एक सेकंड से कम समय में किसी भी पदार्थ की कठोरता व प्रत्यास्थता से संबंधित डेटाज जो आपके आंकड़े हैं उनका संग्रह किया जा सकता है। सटीक डेटाज का कलेक्शन किया जा सकता, संग्रह किया जा सकता। इसी को क्या कहा जाता, नैनो इंडेंटेशन टेस्ट कहा जाता है। तो यह एक बार में एक हज़ार उच्च गति वाले, जिनकी स्पीड बहुत ज़्यादा, एक बार में एक हज़ार उच्च गति वाले नैनो इंडेंटेशन टेस्ट किए जा सकते हैं, जो कि एक सेकंड से कम समय में किसी भी पदार्थ की कठोरता एवं प्रत्यास्थता से संबंधित डेटाज का सही एवं सटीक आकलन कर सकता है। अगला क्या है, इसके माध्यम से यानी इसको किसने विकसित किया है, तो इसका विकास इंटीग्रेटेड कंप्यूटेशनल मटेरियल इंजीनियरिंग की मदद से किया गया। Integrated computational integrated computational material engineering, एक बार फिर से रिपीट करते, इसे किसकी मदद से विकसित हुआ, कंप्यूटर के माध्यम से विकसित किया गया। और कौन सी टेक्नोलॉजी इसमें अपनाई गई, इंटीग्रेटेड कंप्यूटेशनल मटेरियल इंजीनियरिंग की मदद से इसे विकसित किया गया है। तो इसी को three D nano blitz three D technology के नाम से जाना जाता है। अब आपका ये क्लियर हो गया होगा। और सबसे लास्ट आज का है चर्चा का। ये आपका है राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस और राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस हर साल 24 अप्रैल को मनाया जाता। तो इस बार भी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब के द्वारा इसे मनाया गया और इसमें जो कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए ग्रामीण स्तर पर जो लोगों द्वारा पार्टिसिपे पार्टिसिपेशन किया गया, भागीदारी सुनिश्चित की गई, उसकी प्रशंसा भी की गई है। तो 24 अप्रैल ही क्यों? क्योंकि यानी सरकार के दो तंत्र थे, एक आपका केंद्र सरकार थी, केंद्र सरकार के बाद राज्य सरकार और राज्य सरकार के नीचे स्थानीय प्राधिकरण के रूप में स्थानीय सरकार के लोकल गवर्नमेंट या लोकल बॉडी इंस्टीट्यूशन के रूप में पंचायती राज को लाया गया और ये पंचायती राज के लिए संविधान में एक संशोधन किया गया। इसी को तिहत्तरवां संविधान संशोधन यानी सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के नाम से जाना जाता, जो कि तेईस अप्रैल ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानबे नाइनटीन नाइन्टी टू में लाया गया। किंतु यह कब लागू हुआ था? इसे 24 अप्रैल 24 अप्रैल को लागू किया गया। तो इसीलिए 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इसके माध्यम से संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची, बारह अनुसूची टोटल हैं, तो ग्यारहवीं अनुसूची यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता, ग्यारहवीं अनुसूची भाग नौ शामिल किया गया और ग्यारहवीं अनुसूची के अंतर्गत उनतीस विषय यानी पंचायत पंचायती राज को दिए गए उनतीस विषय इसमें सौंपे गए हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है। अब ये राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के अवसर पर कुछ अभियान या पोर्टल इस बार शुरू किए गए। एक को ई ग्राम स्वराज पोर्टल के नाम से जाना गया और एक इसी के साथ मोबाइल ऐप भी है, e Gram Swaraj mobile app. E Gram Swaraj portal व मोबाइल ऐप को विकसित किया गया और किसने शुरू किया गया? तो ये पंचायती राज मंत्रालय है उसके नेतृत्व में शुरू हुए हैं। तो इसके अंतर्गत किया क्या जाएगा? सभी ग्राम पंचायतों को ग्राम पंचायत विकास योजनाएं जो भी चल रही मनरेगा से लेकर के या अन्य इसी प्रकार की कल्याणकारी योजनाएं, तो ग्राम पंचायत विकास योजनाओं को तैयार करने व उनका क्रियान्वयन करने के लिए इसके माध्यम से हम सिंगल इंटरफेस, सिंगल इंटरफेस का मतलब अभी कई आपका जगह आपको पता लगाना होता था कि स्कीम यहाँ चल रही तो यहाँ तक ये पहुँची, कहाँ तक फंड पैसा पहुँचा, इसके माध्यम से सिंगल इंटरफेस है, यानी डायरेक्ट हम कहाँ मेन मिनिस्ट्री पंचायती राज से आपको कनेक्ट किया गया। ये ई ग्राम स्वराज पोर्टल खोलोगे तो जो ग्राम विकास, ग्राम विका-, ग्राम पंचायत विकास से संबंधित कोई योजना चल रही है तो सीधे लिंक आपको मिल जाएगा और ये ग्राम स्वराज पोर्टल पे उपलब्ध होगा। तो ये आपका, इससे क्या होगा, तो इससे रियल टाइम मॉनिटरिंग हो सकेगी। रियल टाइम का मतलब हुआ तुरंत आप खोलिए, तुरंत आपको पता चल जाएगा कितना आपका क्या हुआ कार्य अभी तक आपका पूरा हुआ है। तो रियल टाइम मॉनिटरिंग हो जाएगा और अकाउंटेबिलिटी जवाबदेही भी, यानी जिस, अ, व्यक्ति को ये कार्य सौंपा गया उस व्यक्ति की जवाबदेही भी सुनिश्चित हो सकेगी। तो इसी को कहा गया ई ग्राम स्वराज पोर्टल। तो ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। दूसरा एक और स्वामित्व योजना, स्वामित्व स्कीम भी शुरू की गई। तो स्वामित्व स्कीम के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। तो स्वामित्व स्कीम में कई हैं, एक पंचायती राज मंत्रालय केंद्र वाला है, फिर आपका राज्यों के स्तर पर राज्य पंचायती राज विभाग होता है, राज्य राजस्व विभाग होता है, और तीसरा आपका भारतीय सर्वेक्षण विभाग। तो ये तीन, एक तो पंचायती राज मंत्रालय हो गया, पंचायती राज मंत्रालय नोडल एजेंसी है, उसके नेतृत्व में राज्य पंचायती राज विभाग, राजस्व, राज्य राजस्व विभाग और भारतीय सर्वेक्षण विभाग इत्यादि के द्वारा संयुक्त रूप से शुरू किया गया। इसमें किया क्या जाएगा, ड्रोन टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाएगा। तो ड्रोन तकनीकी के द्वारा नवीनतम सर्वेक्षण विधियों के उपयोग से ग्रामीण क्षेत्रों में रिहायशी जमीनों का, जो रिहायशी जमीन है उनका सीमांकन के लिए संपत्ति सत्यापन का समाधान हो सकेगा। अभी तक रिहायशी जमीनों का सीमांकन नहीं हो पाता था, जिससे अवैध कब्जा सब लोग कर लेते थे, यानी उसका संपत्ति सत्यापन के लिए ये है रिहायशी एरिया में जो जमीन है उसका सीमांकन हो सकेगा, वो भी ड्रोन तकनीकी के माध्यम से कि वहाँ पर वस्तु स्थिति यानी क्या है, तो इसका आकलन इसके माध्यम से किया जा सकेगा। तो ये आपका जो स्वामित्व योजना है ये संपत्ति सत्यापन का समाधान करेगी, वो भी कहाँ, ग्रामीण क्षेत्रों के रिहायशी जमीनों के सीमांकन के लिए, जिनमें ड्रोन टेक्नोलॉजी या ड्रोन तकनीकी का प्रयोग किया गया है। इसी के साथ आज का ये डिस्कशन समाप्त होता है। Thank you, thank you very much.